मोनोपोली मार्केट एक ऐसी मार्केट संरचना है, जिसमें कोई कंपनी किसी प्रोडक्ट की एकमात्र निर्माता या विक्रेता होती है, जिसका बाजार में कोई अन्य विकल्प उपलब्ध नहीं होता। जिस समय पीटर थील ने पेपैल की शुरुआत की, उस समय किसी ने सोचा भी नहीं था कि कोई ऐसी भी टेक्नोलॉजी होनी चाहिए जिससे पूरी दुनिया में कहीं भी और कभी भी ऑनलाइन मनी ट्रांसफर की जा सके। इसीलिए आज पेपैल की मार्केट में मोनोपोली है। कोई भी बिजनेस मार्केट में तभी सक्सेसफुल होता है जब उसका मार्केट में एकाधिकार मोनोपोली हो। मोनोपोली उस कंडीशन को कहा जाता है जब किसी उत्पाद का मार्केट में सिर्फ एक ही सेलर मौजूद होता है। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं। तो आपको उस बिजनेस में कोई हराने वाला पैदा नहीं होगा। कुछ लोग ये भी मानते हैं कि मोनोपोली गलत होती है क्योंकि इसके कारण प्रोडक्ट की कीमत बढ़ जाती है, लेकिन एक स्टार्टअप ओनर को इस बात का पता होता है कि अगर उसने प्रोडक्ट की क्वालिटी बढ़ाए बिना ही उस प्रोडक्ट की कीमत बढ़ा दी तो मार्केट में कोई दूसरा स्टार्टअप ओनर पैदा हो जाएगा, जिसके कारण उसे नुकसान उठाना पड़ सकता है। आईआरसीटीसी का नाम तो आपने सुना ही होगा। ये भारत में मोनोपोली का सबसे अच्छा एग्जाम्पल है। आईआरसीटीसी का मतलब होता है Indian Railway Catering and Tourism Corporation, railway खानपान एवं पर्यटन निगम। ये भारतीय रेलवे की एक सहायक प्राइवेट कंपनी है। ये भारत की एकमात्र ऐसी कंपनी है जिसके जरिए आप रेल टिकट बुक कर सकते हैं। ये कंपनी रेल टिकट बुकिंग के अलावा ऑनलाइन खानपान एवं पर्यटन का मैनेजमेंट भी करती है। क्योंकि इस फील्ड में कोई दूसरी कंपनी मौजूद नहीं, इसलिए ये हमेशा मुनाफा कमाती है और इस फील्ड में अपनी मोनोपोली बनाए हुए है। आपके मन में ये सवाल उठता होगा कि एक सक्सेसफुल स्टार्टअप में क्या विशेषताएं होनी चाहिए। पीटर थील कहते हैं कि किसी भी स्टार्टअप के सक्सेसफुल होने के लिए उसमें कुछ विशेषताओं का होना बहुत जरूरी है। जीरो टू वन बुक के इस भाग में पीटर थील द्वारा बताई गई ऐसी ही फोर इंपॉर्टेंट विशेषताओं के बारे में बात की गई है, जो आपके स्टार्टअप के लिए बहुत उपयोगी साबित होंगी। Proprietary, network effect, economy of scale, branding. चलिए अब इन चारों विशेषताओं को थोड़ा विस्तार समझते हैं। अगर आपके प्रोडक्ट पर आपका पूर्ण अधिकार है, यानी कि इसके ट्रेडमार्क व कॉपीराइट जैसे सभी अधिकार आपके पास हैं, तो इसी को प्रोप्राइटरी कहा जाता है। अगर आपके बिजनेस या स्टार्टअप में प्रोप्राइटरी की विशेषता शामिल होगी तो कोई भी अन्य कंपनी आपके प्रोडक्ट की कॉपी नहीं कर पाएगी और आपके स्टार्टअप की हमेशा ग्रोथ होती रहेगी। आपको पता होना चाहिए कि आप किसी भी बड़ी कंपनी के प्रोडक्ट को बिना उस कंपनी की अनुमति लिए बिना कॉपी नहीं कर सकते। यदि आप ऐसा करते हैं तो आपके खिलाफ कानूनी कार्यवाही भी की जा सकती है। यहाँ सबसे ध्यान देने वाली बात यह है कि यहाँ सबसे ध्यान देने वाली बात यह है कि आप जिस भी उत्पाद का उत्पादन करते हैं, आपको उसका पेटेंट जरूर करा लेना चाहिए।
बाकी ये प्रोडक्ट पर भी डिपेंड करता है कि आपको पेटेंट मिलेगा या कॉपीराइट। अगर आपका प्रोडक्ट बहुत अच्छा होगा तो उसे बेचने में कोई परेशानी नहीं होगी। आपको हमेशा अपने प्रोडक्ट पर काम करना चाहिए, ताकि आप एक विशाल नेटवर्क तैयार कर सकें। जिस तरह कार निर्माता कंपनी मारुति सुजुकी ने देश के 1789 से भी ज़्यादा शहरों में अपने 3634 सर्विस सेंटर्स बनाकर विशाल नेटवर्क तैयार किया है, जिसकी बदौलत मारुति सुजुकी आज भारत की लार्जेस्ट कार निर्माता कंपनी बन गई है। पीटर थील कहते हैं कि किसी भी स्टार्टअप को शुरू करने से पहले आपको ये बात ध्यान में रखनी चाहिए कि आपको अपने प्रोडक्ट की क्वालिटी बहुत अच्छी बनानी होगी ताकि बाद में उसे स्केल करके बढ़ाया जा सके। जैसे पतंजलि, उबर, ओला आदि कंपनियों ने किया है, ये सारे स्टार्टअप पहले छोटे से स्केल से शुरू हुए थे और आज पूरी दुनिया में कमाल कर रहे हैं। उत्पादकों द्वारा अपने उत्पाद, प्रोडक्ट की पहचान के लिए जिस चिन्ह का प्रयोग किया जाता है, उसे ब्रांड कहते हैं और इस प्रक्रिया को ब्रांडिंग कहा जाता है। प्रोडक्ट का नाम या उसकी पहचान कराने वाला कोई शब्द, अक्षर, प्रतीक, डिज़ाइन तथा चिन्ह उस प्रोडक्ट का ब्रांड हो सकता है। पीटर थील कहते हैं कि बिज़नेस की ब्रांडिंग करना बहुत ज़रूरी है। मार्केट में आपने देखा होगा कि कुछ प्रोडक्ट अपनी ब्रांड वैल्यू के कारण ही बहुत ज़्यादा डिमांड में रहते हैं। ऑथर कहते हैं कि अगर आपके दिमाग में कोई यूनिक आइडिया है और आप अपना खुद का बिजनेस, स्टार्टअप या फिर कोई कंपनी शुरू करना चाहते हैं तो आपको ये स्टेप्स फॉलो करने चाहिए। किसी भी कंपनी की शुरुआत ऐसे इंसान के साथ करनी चाहिए जिसे आप अच्छे से जानते हो। किसी भी अनजान व्यक्ति के साथ बिजनेस करने से बचना चाहिए वरना आपका बिजनेस बर्बाद हो सकता है। किसी भी कंपनी की शुरुआत करने से पहले इस बात का हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि उस कंपनी का लीगल ओनर कौन है, कौन मैनेजमेंट का काम देखेगा, कौन फाइनेंस का काम देखेगा, मार्केटिंग कौन करेगा, एचआर डिपार्टमेंट कौन देखेगा। आपको इन सभी चीजों के लिए पहले से ही एग्रीमेंट कर लेना चाहिए ताकि बाद में आपको किसी तरह की कोई परेशानी ना उठानी पड़े। आपको अपनी कंपनी में फुल टाइम जॉब करने वाले एम्प्लॉइज ही रखने चाहिए क्योंकि पार्ट टाइम जॉब करने वाले एम्प्लॉइज की वजह से आपके बिजनेस की ग्रोथ धीमी पड़ जाएगी। फुल टाइम जॉब करने वाले लोग कंपनी के लिए लगन से काम करते हैं। वो जानते हैं कि अगर कंपनी की ग्रोथ होगी तो उनको भी बोनस के रूप फायदा होगा। वहीं पार्ट टाइम जॉब करने वाले कर्मचारियों को कंपनी की ग्रोथ से कोई मतलब नहीं होता है, उन्हें तो केवल पैसों से मतलब होता है। प्रोडक्ट बनाने के बाद बारी आती है मार्केटिंग की। मार्केटिंग का मतलब है प्रोडक्ट को बाजार में बेचने का सही तरीका। मार्केटिंग कई तरह से की जाती है, जैसे personal marketing, complex marketing, viral marketing, advertisement. चलिए एक एक करके इन सभी के बारे में समझते हैं। पर्सनल मार्केटिंग का मतलब है जहां कंपनी का सेल्समैन किसी संभावित ग्राहक की तलाश करता है और फिर उसे अपना सामान बेचता है।
ये बिल्कुल उसी तरह है जैसे किसी इंश्योरेंस कंपनी का एजेंट किसी व्यक्ति को इंश्योरेंस पॉलिसी बेचता है। अगर आपकी कंपनी ऐसे प्रोडक्ट बनाती है, जिनकी कीमत लाखों या करोड़ों में हो या मान लो आपको कोई बहुत बड़ा ऑर्डर मिलने वाला है तो इस स्थिति में आपको सीधे ही अपने क्लाइंट से बात करनी होगी। ऐसी मार्केटिंग को ही कॉम्प्लेक्स मार्केटिंग कहते हैं। वायरल मार्केटिंग वह है, जो मैसेजेस के माध्यम से एक ब्रांड या प्रोडक्ट में रुचि पैदा कराने और संभावित बिक्री कराने में सक्षम है। दूसरे शब्दों में कहें तो किसी प्रोडक्ट को एक कस्टमर से दूसरे कस्टमर तक तेज़ी से फैलाने को वायरल मार्केटिंग कहा जाता है। वायरल मार्केटिंग सबसे सस्ती होने के बावजूद भी सबसे तेज़ी से काम करती है। इसका सबसे ज़्यादा प्रयोग ऐप्स को डाउनलोड कराने के लिए किया जाता है। इसीलिए ज़्यादातर ऐप्स में इनवाइट एंड अर्न का ऑप्शन दिया जाता है। अगर आपके प्रोडक्ट की कीमत बहुत कम है और आप अपने प्रोडक्ट को ज़्यादा लोगों के सामने भेजना चाहते हैं तो एडवर्टाइजमेंट मार्केटिंग का यूज़ कर सकते हैं। ग्रोसरी और कॉस्मेटिक के प्रोडक्ट बनाने वाली कंपनी ज़्यादातर इसी का यूज़ करते हैं। आपका बहुमूल्य समय देने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे इस YouTube channel Rich Vaanee को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और अपने परिवार मित्रों के साथ ज़रूर शेयर करिए। भविष्य में आप और किस टॉपिक पर वीडियो देखना सुनना चाहते हैं उसके लिए कमेंट करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.